हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो स्टूडेंट, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 9 लेकर के आया हूँ। इस video में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा, आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। और video पसंद आएगा तो video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया classify the following numbers as a rational और irrational. ये जो नंबर दिए गए हैं आपको, ये रेशनल हैं या irrational हैं, ये बताना है। पहला क्वेश्चन है हमारे पास स्क्वायर रूट 23, दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास स्क्वायर रूट 225, तीसरा क्वेश्चन है हमारे पास 0.3796, फोर्थ क्वेश्चन है हमारे पास 7.478478 और फिफ्थ क्वेश्चन है हमारे पास 1.101 001 0001 00001, ठीक है, डैश डैश करके ऐसे इनफाइनाइट तक चलता रहेगा। तो बेसिकली हमें ये बताना है कि इनमें से कौन सा रेशनल है और कौन सा irrational है। अगर हम बात करेंगे पहले क्वेश्चन का, है ना, फर्स्ट क्वेश्चन का, तो देखो जो स्क्वायर रूट 23 है ना, तो 23 एक प्राइम नंबर होता है। क्या होता है? एक प्राइम नंबर होता है। तो अगर आप किसी भी प्राइम नंबर का स्क्वायर रूट लोगे तो वो irrational number आएगा। कैसे आएगा? irrational. इसलिए जो हमारा ये स्क्वायर रूट 23 हो गया, ये एक irrational number है, ठीक है। अब देखो जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है स्क्वायर रूट 225, तो जो स्क्वायर रूट 225 है इसका जो स्क्वायर रूट होगा वो होगा 15। कितना होगा? 15, क्योंकि अगर आप 15 का स्क्वायर करोगे तो वो होता है 225, तो 225 का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा? 15 हो जाएगा। तो इसका हम स्क्वायर रूट ले सकते हैं, इसलिए ये क्या होगा? ये एक rational number होगा। कैसा नंबर होगा? rational number होगा, ठीक। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है 0.3796, तो इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो टर्मिनेटिंग है, टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। तो ऐसे नंबर जिनका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग होता है वो rational number होते हैं। कैसे नंबर होते हैं? rational number. तो ये भी क्या हो जाएगा? ये भी हो जाएगा rational number. क्या हो जाएगा? rational number, ठीक है। अब अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे फोर्थ वाले में 7.478478 डैश डैश डैश, तो ये जो 478 है ना, देखो आपको ये रिपीटिंग होता हुआ नजर आ रहा है, दोबारा बार बार यही रिपीट होके आ रहा है। तो ये इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन है नॉन टर्मिनेटिंग, Non terminating repeating decimal expansion, repeating decimal expansion, decimal expansion, ठीक है। कैसा आ रहा है? Non terminating repeating decimal expansion आ रहा है, इसीलिए ये नंबर क्या होगा? ये नंबर रेशनल होगा। तो इसको हम राइट कर सकते हैं rational number. क्या राइट कर सकते हैं? Rational number, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन नंबर फाइव को देखें, one point one zero one zero zero one zero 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 one zero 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 one dash dash dash, तो यहाँ पर आप देखो पहले एक जीरो था, अभी दो जीरो हो गया, फिर तीन जीरो हो गया, फिर चार जीरो हो गया, फिर इसके बाद पाँच आएगा, पाँच जीरो, छः जीरो, ये नंबर ऐसे ही बढ़ता जाएगा। तो ना तो ये रिपीटिंग है और ना ही टर्मिनेटिंग है। ये कैसा है? ये non terminating non repeating decimal expansion है, नॉन रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। तो ये कैसा है? ये non terminating non repeating decimal expansion है। तो non terminating non repeating decimal expansion irrational number होता है, इसलिए ये क्या हो जाएगा? ये irrational number हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि जो फर्स्ट है, जो हमारा फिफ्थ है, वो irrational number है, second third four rational number है। तो फिलहाल हम आंसर क्या राइट करेंगे? सॉल्यूशन। सो यहाँ पे राइट करेंगे second third and four are rational number, are rational number and first and fifth, first and fifth are irrational number, are irrational numbers. क्या होगा हमारा answer? Second third four are rational numbers and first and fifth are irrational numbers, ठीक है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो आप चाहें तो इस video को पॉज करके इस क्वेश्चन को राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.